नमस्कार, स्वागत है Technical Analysis के एक नए वीडियो में। थोड़ी देर के बाद ये वीडियो भले ही आ रहा है, लेकिन ये वक्त सही है, मार्केट की कंडीशन टफ है, Technical Analysis सीखना थोड़ा और भी ज़रूरी हो जाता है। आज हम बात करेंगे RSI यानी Relative Strength Index की। ये क्या होता है, क्यों होता है? लेकिन उससे जानने से पहले हमने लास्ट वीडियो जहां हमने मूविंग एवरेजेस और कैंडल के बेसिस पे दो पेपर ट्रेड लिए थे, देखते हैं उसका क्या हाल है। पहला ट्रेड था हमारा KPIT का और दूसरा था सीमेंस का। KPIT हमने लिया था 100 डे मूविंग एवरेज के सपोर्ट पे, कैंडल बनी थी बुलिश एनगल्फिंग, वहाँ से उसने सपोर्ट लिया, ऊपर गया। इनफैक्ट जहाँ से हमने एक्सपेक्ट किया था उससे पे ऊपर गया। इनफैक्ट अपना 52 वीक हाई बनाया, ऑल टाइम हाई भी बनाया। वहाँ से अभी वापस आया है। अब आप कहोगे कि वापस आ रहा है, लेकिन यहाँ पे कैंडल उतनी स्ट्रांग नहीं है, इतना सपोर्ट नहीं दे रही, बट जो भी दे रही है आगे की बात है। ये देखने के लिए कि हमने किस तरह से लिया था, क्या सिर्फ अपने दो Indicators का यूज़ किया था। दूसरा हमने सीमेंस लिया था, उसको भी देख लेते हैं। सीमेंस का ट्रेड लिया था हमने, देखिए यहाँ हमने लिया था bullish engulfing, bullish engulfing candle फिर से बनी थी एक बार, और 100 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग का सपोर्ट था, लेकिन ये ट्रेड फेल हो गया, स्टॉप लॉस हिट हो गया। अगर आपने ये पेपर ट्रेड लिया हुआ तो भी करंटली ये वीक है और इसने 200 डे भी तोड़ दिया। तो ये जानना जरूरी होता है कि सिर्फ दो ट्रेड, दो Indicators के बेसिस पे इन लेते हैं। मैं पर्सनली तीन Indicators का यूज़ करता हूँ। अगर आप पांच Indicators अलग-अलग तरह के होते हैं, उसमें से अगर तीन मैच कर गए तो आप कह सकते हो कि हाँ पॉजिटिव साइन है। इसीलिए आज हम जानेंगे थर्ड टाइप के indicator relative strength index के बारे में। तो Relative Strength Index क्या होता है? एक मोमेंटम indicator है। ये बताता है कि रिसेंटली पास्ट 42 डेज में क्या स्ट्रेंथ थी, दो वीक एवरेज दिखाता है और चार्ट में एक, एक, एक तरह का ग्राफ शो करता है जिससे हम देख के पता लगाते हैं कि इस करंटली स्टॉक या इंडेक्स जो भी हम चार्ट देख रहे हैं वो किस कैटेगरी में है, क्या वो उसमें बाई सिग्नल है, क्या सेल सिग्नल है, क्या वो ओवरवेट है, क्या वो ओवरबॉट है, क्या वो अंडरबॉट है या ओवरसोल्ड है। तो उस कैटेगरी में हम लगा के देख लेते हैं। हमारे इस वक्त हमारे सामने है बैंक निफ्टी। बैंक निफ्टी का नॉर्मल चार्ट है, तीनों मूविंग एवरेज बनी हुई है 50, 100 और 200। और अब हम लगाएंगे relative strength index. Relative strength index को लगाने के लिए सबसे पहले क्या करना है, आपको यहाँ indicator टैब पे जाना है और आपको, आप चाहो तो पूरा टाइप कर सकते हो या आप शॉर्ट में टाइप कर सकते हो RSI। ये आ गया Relative Strength Index। इस पर आप टैप करोगे, अपने आप एक नीचे बॉटम में आपको एक इंडेक्स दिख जाए, एक, एक तरह का एक सेक्शन बन जाएगा, उसमें ग्राफ दिख जाएगा। इस पर आप डबल क्लिक करोगे तो एक्सपेंड हो जाएगा। आप इसको एक्सपेंड करोगे तो देखोगे कि इसमें कुछ वैल्यू बनी हुई है 0 से 100 और उसके ऊपर भी है, बट 0 से 100 के बीच बनी हुई है। बीच में एक एरिया बना हुआ है और उसके बीच में एक, एक लाइन ग्राफ है जो ऊपर नीचे मूव कर रहा है।
तो इसका क्या मतलब है? ये बेसिकली मोमेंटम indicator है, ये दिखा रहा है कि मोमेंटम उस वक्त उस पर्टिकुलर इंडेक्स का क्या था। अगर वो ऊपर जा रहा है तो उसमें कितना स्ट्रेंथ है, उस स्ट्रेंथ को मेजर कर रहा है ये। जब वो नीचे जा रहा है तो उसमें कितनी वीकनेस है, कितनी अ, कितने नीचे जा रहा है, किस लेवल पे पहुंचा हुआ है। तो ये आज हम जानेंगे। अब ये ऊपर कब जाता है, नीचे कब जाता है, ये आज ये बेसिकली बहुत ही सिंपल स्टैंडिंग है। अगर मैं इसको थोड़ा सा एक बार के लिए वापस आ जाता हूँ, ये नीचे कब जा रहा है, ये ऊपर कब जाएगा, जब नंबर ऑफ जो पॉजिटिव नंबर ऑफ कैंडल्स हैं वो पॉजिटिव हैं और उनके साइजेस बड़े हैं, तो उतने रफ्तार से उतनी स्पीड से ऊपर जाएगा। और सेम जब number of big red candles हैं और जितनी ज़्यादा कैंडल है उस हिसाब से और नीचे आएगा। तो इसमें एक आपको एक, एक एरिया भी दिख रहा है, जिस एक शेडेड एरिया दिख रहा है फोर्टी सिक्सटी का, इसको भी समझते हैं कि ये क्या होता है। तो बेसिकली ये एक एरिया है जिसको हम मार्क करते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट ये सेवेंटी थर्टी आता है, आप आ, कुछ भी मार्क कर सकते हो। मैं करंटली सिक्सटी फोर्टी मार्क करता हूँ। अगर आपको बेसिकली आपको कैसे मार्क करना है ये भी चले जाते हैं। आप हवर करेंगे उसके ऊपर, यहाँ सेटिंग का गियर आएगा, क्लिक करेंगे उसके ऊपर तो ये आपको दिखा देगा। आप ये, ये जो बीच की लाइन है इसको हटा दीजिए, कोई मतलब नहीं है। अब जो प्लॉट है वो किस, किस लाइन से ड्रॉ होगा, लोअर लिमिट क्या है, और ये जो सेवेंटी सिक्सटी आपने यहाँ मार्क कर रखा है अपर लिमिट लोअर लिमिट, यही इस, इस शेडेड पार्ट का, इस ग्रे आउट पार्ट का आपको लाइन दिख रहा है। आप चाहो तो इसे सिक्सटी फोर्टी जो भी आपकी स्ट्रैटेजी में फिट बैठेगा आगे चल के आप वो सेट करोगे। और इनपुट्स में देखो क्या होगा, तो ये फोर्टीन डे का सिंपल मूविंग एवरेज ले रहा है और उसी लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, इसको ओके करते हैं। फिलहाल हम सेवेंटी थर्टी जो मार्केट में स्टैंडर्ड आता है उसी को लेंगे, बाद में चल के आप इसको एक, एक, आप देखेंगे। अब इस सेवेंटी थर्टी का मतलब क्या होता है, अब जब कोई, कोई भी इंडेक्स स्टॉक कुछ भी है, जब वो थर्टी के लेवल के नीचे आ गया और इसके नीचे यहाँ ट्रेड करने लगता है, तो माना जाता है, ये कहते हैं कि मार्केट, मार्केट इंडेक्स या स्टॉक वो, वो ओवर सोल्ड है, ओवर सोल्ड। सिमिलरली जब वो सेवेंटी के ऊपर जाने लगता है यहाँ पर, यहाँ पर, तो हम कहते हैं कि ये ओवर बॉट है, इसको बहुत ज़्यादा खरीद लिया है, over bought, over sold over bought मतलब क्या कि ये बहुत ज़्यादा बिक गया है और बहुत ज़्यादा खरीद लिया गया है, दोनों उसकी लिमिट दिखा रहे हैं। अब यहाँ पे बाइंग और सेलिंग सिग्नल का किस तरह से मतलब होता है, अगर वो स्टॉक या पर्टिकुलर इंडेक्स तीस के नीचे आ गया है और यहाँ पे कंटिन्यूसली वो आ गया है यहाँ पर, यहाँ पे या बेसिकली कंसोलिडेट भी कर रहा है, तो हम मानते हैं कि इसकी ये, ये जो है अभी इसमें वैल्यू है और यहाँ से बाउंस बैक करेगा। अगर वो नीचे आ गया यहाँ से ऊपर बाउंस करेगा। सिमिलरली इसके उल्टे अगर आप ओवरबॉट कैटेगरी में आ जाता है तो हम सोचते हैं कि नहीं बहुत ज़्यादा वैल्यू दे दी गई है इस प्राइस पे, उसको रुकना मुश्किल है और वो वहाँ से उसमें सेलिंग आ सकती है, नीचे आ जाता है। तो बहुत ही सिंपल स्ट्रेटजी है, कोई भी ऐसा तकलीफ की बात नहीं है। जब मार्केट या पर्टिकुलर इंडेक्स ओवरबॉट होगा तो हम उसको सेल, वहाँ सेल करेंगे, और अगर वो बहुत ही ज़्यादा ओवरसोल्ड होगा तो हम उसको बाय करेंगे। सिंपल सी स्ट्रेटजी ये रहती है। अब निफ्टी बैंक ने, सॉरी, अब अगर आपको याद करो निफ्टी बैंक में ये लगातार गिरने के बाद इसको थोड़ा सा मगर इसको हम ऊपर कर पाएँ। अब आप ये देख रहे हो कि जब मार्केट निफ्टी बैंक ने लगातार इसमें गिरावट आई थी तो क्यों कुछ लोगों ने बाइंग की थी? क्यों? क्योंकि इसका RSI जो था वो 30 के नीचे पहुंच गया था। RSI की वैल्यू जो थी 30 के नीचे पहुंच गई थी। अब देखो जहां सेलिंग हुई थी, यहाँ से ऊपर से सेलिंग आई थी, उस समय वो 70 के आसपास था, तो 71.82 वैल्यू था। और ये पैटर्न आपको बार-बार दिखाई देगा। अगर आप यहाँ भी देखोगे पर्टिकुलर इंडेक्स पे, तो यहाँ भी RSI की वैल्यू जो थी वो 73 पहुँच गई थी और फिर वहाँ से उसको कूल ऑफ हुआ और वो नीचे आया। तो बहुत ही सिंपल स्ट्रेटजी है। और सबसे बेस्ट तरीका क्या होता है ना, आप इसको प्रीवियस हिस्ट्री में जाके देख लो आप, और इसको पीछे करो और आपको दिखाई देगा कि मार्केट में कब मोमेंटम आ रहा है। देखो 30 के आसपास आया है, लोग यहाँ कुछ लोग जो होते हैं वो परचेस कर लेते हैं। ये नहीं कि इसके नीचे भी आएगा, लेकिन वो उस पोजीशन से ऊपर चला जाएगा। ठीक है, निफ्टी फिफ्टी पे आते हैं। निफ्टी फिफ्टी पे जो मैं स्टैंडर्ड फॉलो करता हूँ थर्टी और सिक्सटी का, वो लगा हुआ है, आपको आपको दिख रहा है यहाँ पे नीचे आया। अब देखिए प्रीवियस हिस्ट्री, देखिए Technical Analysis पूरा गेम है, हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ। हिस्ट्री में जो हुआ है वो फिर से होगा। अब यहाँ देखो 26 लेवल पर है, यहाँ से इसमें एक निफ्टी में बाइंग आई और ये ऊपर चला गया, राइट। आप देखो निफ्टी में बाइंग आई, ऊपर चला गया। आप सिंपली कंपेयर करो निफ्टी में पहले ये काम कब हुआ था। आप इसको पीछे स्क्रॉल करो तो ऑलमोस्ट यहाँ पर निफ्टी में 30 के आसपास पहुंचा था, तो यहाँ भी बाइंग आई थी, यहाँ आया तुरंत ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर फिर कंसोलिडेट करके ऊपर गया। आप यहाँ पे भी चेक कर लो, एक निफ्टी में यहाँ पर एक बाय आया था, यहाँ पर देखो यहाँ पर भी एक बाय आया था। और लेकिन अगर आप कंपेयर करो कि निफ्टी में उसने 30 का लेवल तोड़ के नीचे आया था, तो आप इसको स्क्रॉल करो तो लास्ट टाइम कब आया था, यहाँ पर आया था और एक यहाँ पर आया था। दोनों टाइम पे हम देख लेते हैं कि यहाँ पे आने के बाद क्या हुआ था। यहाँ के आने के बाद जो इसमें इसमें मूवमेंट था वो वो ऑलमोस्ट 20% का आया था। अब आप यहाँ देखो, यहाँ भी नीचे आया था। अगर आपने इस पोजीशन पे इसको परचेज किया होता तो आपको 7% का गेन मिला होता। तो हिस्ट्री रिपीट इटसेल्फ आपको यूज़ करना है। और सेम कहानी ओवरसोल्ड की है, यहाँ 70 छोड़ी, यहाँ तो वो 80-90 पहुँच गया था, 80, 84 उसकी वैल्यू पहुँच गई थी। तो यहाँ से तो तय था कि वो नीचे जाएगा ही जाएगा। यहाँ से देखिए नीचे आया, फिर यहाँ से नीचे आया, फिर इसने अलग हाई बनाया यहाँ पे, फिर नीचे आया। और अब आप यहाँ पर देखो अगेन 1 दिसंबर को यहाँ भी इसने एक हाई बनाया। तो RSI की जो सिंपल स्ट्रेटजी है वो सिम-, बहुत ही सिंपल है। अगर RSI 30 के नीचे है तो हम कहते हैं एक बाय सिग्नल जनरेट हो रहा है, हम उसमें बाय के लिए प्लान करते हैं। आ जाते हैं करंट Trend पे, ये रहा हमारा RSI 30 के नीचे आ गया है, एक बाय सिग्नल जनरेट हो गया है, तो ये एक पॉजिटिव पॉइंट हो जाता है। तो जब हम Technical Analysis करेंगे आगे चल के किसी पर्टिकुलर स्टॉक के बारे में, तो उसमें हम RSI की भी वैल्यू जोड़ देंगे और देखेंगे कि RSI की वैल्यू क्या है। 30 के नीचे गया है, ओवरसोल्ड है, एक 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 बाय सिग्नल जनरेट होगा, हम उसको परचेज करेंगे। 60 70 के ऊपर चल चुका जा चुका है तो हम सोचते हैं कि नहीं अब यहाँ पर बाय नहीं करेंगे, भले आप उसको सेल करें चाहे ना करें, आप बाय ना करें क्योंकि उसके बाद एक टेंडेंसी होगी कि वो नीचे जाएगा। सिंपल स्ट्रेटजी थी RSI की, हमने उसको चार्ट पे देखा, हमने उसकी एनालिसिस देखी और इससे सिंपल कोई स्ट्रेटजी हो भी नहीं सकती। मार्केट में सबसे ज़्यादा फेमस है RSI, चाहे मार्केट हो चाहे निफ्टी हो। आप आजकल ICICI bank sorry HDFC bank बहुत पिट रहा है। आइए एचडीएफसी बैंक का भी एक बार देख लेते हैं कि क्या, क्या उसका RSI कहानी बता रहा है। कंटिन्यूअसली स्ट्रगल कर रहा है। और आप इसमें देखोगे ना तो जैसे ही ये ऊपर आता है 60 के ऊपर, तुरंत इसमें बाइंग आ जा रही है और सॉरी सेलिंग आ जा रही है, नीचे पहुंच जा रहा है, तो कंटिन्यूअसली नीचे जा रहा है। और हाँ, एक चीज़ तो मैं आपको बताना भूल गया, <laughs> वो है साइडवेज। जब RSI आपका कंटिन्यूअसली इसके इस पैटर्न के बीच में घूम रहा हो, अब आपको फिट कर लेना है कि आपका कैटेगरी क्या हो रही है, मेरी 30-60 है। जब कोई चार्ट या कोई स्टॉक पर्टिकुलरली 30 से 60 के बीच में कंसिस्टेंटली वहीं पे ऊपर नीचे कर रहा हो तो मैं उसमें जनरली बाई नहीं करता। हम कहते हैं कि तब Trend जो है साइडवेज की तरफ है, Trend ना अप अपवर्ड है, ना अप Trend है, ना डाउन Trend है, साइडवेज Trend है। और साइडवेज Trend में Trend करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है या इन्वेस्ट करना भी थोड़ा सा रिस्की रहता है कि आगे चल के उसमें बहुत ज़्यादा क्लियर पिक्चर नहीं दिख रही है। तो अगेन RSI आप देखोगे अगेन नीचे अपने लेवल पर है, 30 के लेवल पर है, तो एक हल्का सा बाउंस बैक एक्सपेक्ट कर सकते हो आप। कितना होगा हू नोज, पर एटलीस्ट वो अपने बेयर मिनिमम 40 तक तो आएगा ही आएगा। तो एक इसमें पेंट हो सकता है। लेकिन इसमें इशू क्या है कि इसमें जो मोमेंटम Indicators हैं, जो मूविंग एवरेजेस हैं, वो नेगेटिव हैं, इसमें सेलिंग प्रेशर दिखा रहे हैं। हाँ खैर यहाँ पे एक रेड सिग्नल बनी, एक, एक, एक रेड कैंडल बनी है। अगर मैं इसको जूम करूँ, एक रेड कैंडल बना है और एक बना है डोजी, और अगर बन जाता है ग्रीन कैंडल, मान लेते हैं ग्रीन कैंडल बन गया, तो एक मॉर्निंग स्टार बनेगा और उसमें एक अप Trend आने के चांस है। क्योंकि आ, अगर आप इसका वीकली लगाओगे चार्ट तो वीकली चार्ट में 1450 1420 के आसपास इसका 200 डे मूविंग एवरेज है। हम एक बार लगा भी लेते हैं चेक करने के लिए। ये वीकली चार्ट लगा लिया हमने। जो RSI है वो वीकली मंथली हर बेसिस पे काम करता है, तो आप यहाँ पर भी देखोगे तो कंटिन्यूअस नीचे जा रहा है। देखोगे मार्केट पिछले 2-3 साल से HDFC bank consolidate कर रहा है, कंटिन्यूसली इसी के नीचे बीच में है, तो सिग्नल अब वो नीचे की तरफ आ गया है। और जैसे हम बात कर रहे थे कि 1420-25 के आसपास इसका सपोर्ट भी है, तो इसके आसपास भी हम एक बाउंस बैक एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो ये लेकिन कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, ना कोई बाय सेल ट्रेड है, ये हम लर्न कर रहे हैं RSI के बारे में। तो ये था RSI, कैसा लगा आपको ज़रूर शेयर करना आप। अगर आपको कुछ क्लियर नहीं था वो भी क्लियर शेयर करना ताकि उस पर और डिस्कशन हो पाए। हम एक नए चैनल है, सब्सक्राइबर के से बहुत आवश्यकता है। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।